नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्नसेन भारती। आज हम बात करेंगे प्लास्टिक बैन को लेकर। बिहार में सिंगल यूज प्लास्टिक पर बैन लगने की समय सीमा अब बढ़ गई है। बता दें कि 15 दिसंबर 2021 से यह प्रतिबंध लगने की घोषणा की गई थी, लेकिन अब सरकार ने इसकी समय सीमा को बढ़ा दिया है। अब सरकार की तरफ से यह कहा जा रहा है कि 1 जुलाई 2022 से प्लास्टिक के निर्माण और उसके इस्तेमाल और वितरण पर प्रतिबंध लगेगा। बता दें कि केंद्र सरकार ने 1 जुलाई 2022 से सिंगल यूज प्लास्टिक को बंद करने की घोषणा की है। बिहार में प्लास्टिक को बैन करने को लेकर व्यापारियों की ओर से लगातार प्लास्टिक बैन की तारीख बढ़ाने की मांग की जा रही थी। इसे पूरे मामले को लेकर इसका इनका कहना था कि अगले साल 30 जून तक का मौका उन्हें दिया जाए ताकि वह नई तकनीक के अनुसार अपने आप को अपग्रेड कर सके, जिससे बिहार में बायोडिग्रेडेबल डिस्पोजल कप प्लेट आदि का प्रोडक्शन शुरू किया जा सके। बता दें कि बिहार में सिंगल यूज प्लास्टिक और थर्मोकोल के इस्तेमाल पर एक लाख का जुर्माना या फिर तीन महीने की कैद की सज़ा हो सकती है, ये प्रावधान जो है वह लगाया गया था। बिहार के पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के प्रधान सचिव दीपन कुमार सिंह ने बताया कि सिंगल यूज प्लास्टिक और थर्मोकोल पर्यावरण के लिए अत्यंत ही नुकसानदेह है। यही वजह है कि इन्हें प्रतिबंध किया जा रहा है। यह आसानी से नष्ट नहीं होते हैं। अब यह भूमि जल को भी प्रभावित कर रहे हैं। प्लास्टिक के छोटे-छोटे कण मनुष्य के शरीर में पहुंच रहे हैं और यह विभिन्न तरह की बीमारियों की वजह बन रहे हैं। लिहाजा सरकार ने बिहार में सिंगल यूज प्लास्टिक पर बैन लगाने का डिसीजन लिया है। केंद्र सरकार ने 1 जुलाई 2022 से पूरे देश में सिंगल यूज प्लास्टिक को प्रतिबंध करने की घोषणा की है। बिहार में प्लास्टिक व्यापारियों की ओर से लगातार प्लास्टिक बैन की तारीख बढ़ाने की मांग की जा रही थी। इसका कहना था कि उन्हें भी जो है अगले यानी कि 30 जून तक के लिए जो है उन्हें मौका दिया जाए ताकि वो जो है इसे अपग्रेड कर सकें। आपको बता दें कि केंद्र सरकार ने पॉलीथीन के मोटाई यानी कि 50 माइक्रोन से बढ़ाकर 120 माइक्रोन तक की कर दी है। नए नियमों के तहत अगले साल 21 दिसंबर से 75 माइक्रोन से कम मोटाई के पॉलीथीन बैग और 120 माइक्रोन से कम के बैग पर प्रतिबंध लग जाएगा। सिंगल यूज प्लास्टिक प्रदूषण का सबसे बड़ा स्रोत माना जाता है क्योंकि यह आसानी से नष्ट नहीं होता है। सरकार की ओर से जारी की गई अधिसूचना के अनुसार सिंगल यूज प्लास्टिक वाले प्रोडक्ट में प्लास्टिक स्टिक, गुब्बारे के लिए प्लास्टिक स्टिक, झंडे और कैंडी के चम्मच स्टिक, चम्मच प्लेट, कप, गिलास, कटलरी जैसे आइटम और सिगरेट के पैकेट के अलावा मिठाई बॉक्स, निमंत्रण कार्ड, कांटा चम्मच और प्लेट आने वाले प्लास्टिक और कम और 100 माइक्रोन के कम से पीवीसी बैनर पर प्रतिबंध लागू होगा। तो एक तरह से कह लें कि 15 दिसंबर से जिसकी बात जो है मीडिया में शोर जोर से कही जा रही थी कि जो है सिंगल यूज प्लास्टिक जो है वह बैन हो गया है बिहार में, उसको लेकर जो है अब एक जो है बहुत बड़ी खबर सामने आई, जिसमें कि अब कहा जा रहा है कि सिंगल यूज प्लास्टिक जो है बिहार में अब जो है अगले साल एक जुलाई तक के लिए जारी रहेगा। केंद्र सरकार ने पहले ही कहा था कि हम एक जुलाई 2022 के बाद से जो है इसमें प्रतिबंध लगाएंगे। अब बिहार सरकार ने भी जो है व्यापारियों की मांग को देखते हुए उसे एक जुलाई 2022 से लागू करने की बात कही है। बिहार और बिहार से जुड़ी और भी ऐसी खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।